पिछले दस दिनों से अफ्रीकी देश sudan में चारों ओर कत्लेआम मचा हुआ है। हिंसाग्रस्त sudan में इस समय तीन हज़ार से ज़्यादा भारतीय फंसे हुए हैं। भारत ने संघर्ष प्रभावित sudan में फंसे अपने नागरिकों को निकालने के लिए सोमवार को operation Kaveri शुरू किया है। इस ऑपरेशन के बारे में ट्वीट करते हुए विदेश मंत्री एस जयशंकर ने बताया है। एस जयशंकर ने ट्वीट करते हुए बताया कि operation Kaveri के तहत 500 भारतीय sudan के पोर्ट पर पहुँच गए हैं और बाकियों को भी सुरक्षित स्थान पर लाने की तैयारी की जा रही है ताकि वहाँ से उन्हें जल्द से जल्द सुरक्षित भारत लाया जा सके। और आपको ये भी बता दूँ कि भारत के साथ साथ अन्य देश भी sudan में फंसे अपने नागरिकों को निकाल रहे हैं। और बताया कि अभी और भी भारतीय रास्ते में हमारे जहाज़ और विमान उन्हें घर वापस लाने के लिए तैयार है। भारत sudan में हमारे सभी भाइयों की सहायता के लिए प्रतिबद्ध है। भारत सरकार sudan में फंसे अपने नागरिकों को वापस ला रही है। इस पूरी प्रक्रिया को operation Kaveri नाम दिया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने केरल के कोच्चि में एक जनसभा को संबोधित करते हुए बताया, sudan में फंसे भारतीयों को वापस लाने के लिए सरकार ने operation Kaveri शुरू किया है, जिसकी निगरानी केंद्रीय विदेश राज्य मंत्री श्री मुरलीधरन कर रहे हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने एक उच्च स्तरीय बैठक की अध्यक्षता की थी और sudan से भारतीयों को निकालने के लिए आकस्मिक योजना तैयार करने के निर्देश जारी किए थे। फंसे हुए लोगों को वापस लाने की योजना के तहत भारत ने इंडियन एयरफोर्स के दो सी एक सौ तीस जे विमानों को सऊदी अरब के शहर जेदा में स्टैंड बाय पर रखा है। और ये भी बता दूँ कि sudan में इस समय गृह युद्ध चल रहा है। sudan के सेना प्रमुख अब्देल फताह अल बुरहान और उनके डिप्टी मोहम्मद हमदान डागलो के प्रति वफादार बलों के बीच लड़ाई तेज हो गई है। कुछ दिन पहले गोलीबारी में एक भारतीय की भी मौत हो गई थी। देश के हालात इतने बिगड़े हुए हैं कि एयर स्पेस को भी बंद कर दिया गया है और कई एयरपोर्ट और विमान भी क्षतिग्रस्त हो चुके हैं। इसी के साथ मैं आपको sudan का इतिहास बता दूँ। कई सालों तक गृह युद्ध की चपेट में रहा। आंतरिक युद्ध झेलते हुए सालों तक वह आज़ाद नहीं हो सका और ना ही विकास की ओर बढ़ सका। और जब आगे बढ़ने का वक्त आया तो इस देश के दो टुकड़े हो गए और ये देश फिर से गृह युद्ध की आग में झुलसने लगा। sudan नॉर्थ अफ्रीका में स्थित दुनिया का पंद्रहवां सबसे बड़ा देश है। प्रचुर मात्रा में तेल का भंडार मौजूद होने के बावजूद ये देश अराजकता, बदहाली और तंगदस्ती का शिकार बना हुआ है। sudan की सरजमी दुनिया में उन चुनिंदा जगहों में शामिल है जहां सबसे पहले इंसानों ने अपनी बस्ती बसाई थी। इस देश में पाँच हज़ार साल से भी ज़्यादा समय से इंसानी आबादी आबाद रही है। ये देश भी ब्रिटिश के अंडर में था और उन्नीस सौ बावन में शुरू हुए इजिप्शियन रिवॉल्यूशन के बाद उन्नीस सौ तिरपन में इजिप्ट को अंग्रेज़ों से आज़ादी मिल गई और फिर एक साल के अंदर ही एक जनवरी उन्नीस सौ तिरपन को sudan भी एक स्वतंत्र देश बन गया। 2010 में आर्मी ऑफ sudan और sudan रेवोल्यूशनरी फ्रंट के बीच तेल के विशाल भंडार वाले क्षेत्र अबे पर कब्जा करने को लेकर युद्ध छिड़ गया। इस युद्ध के फलस्वरूप साउथ sudan को sudan से आज़ादी मिल गई और साउथ sudan दुनिया का एक नया देश बन गया। sudan में सेना और अर्धसैनिक बलों के बीच पिछले कई दिनों से जारी संघर्ष रुकने का नाम नहीं ले रहा है। दो बलों की हिंसक झड़प में अब तक चार सौ से अधिक लोगों की जान जा चुकी है, वहीं तीन तीन हजार से ज्यादा लोग घायल हुए हैं। इस बीच भारत समेत कई देशों ने हिंसाग्रस्त देश से अपने नागरिकों को निकालना शुरू कर दिया है। भारत sudan से अपने नागरिकों को निकालने के लिए operation Kaveri चला रहा है। इसी बीच ये भी जानकारी मिली थी कि फ्रांसीसी वायुसेना की उड़ान के जरिए पांच भारतीय नागरिकों को sudan से बाहर निकाल लिया गया है। फ्रांस के राजनयिक सूत्र ने इसके बारे में जानकारी दी है। उन्होंने बताया कि तीन तीन उड़ानों के जरिए करीबन 500 लोगों को जिबूती में फ्रांस के सैन्य अड्डे पर लाया गया है। इन लोगों में भारतीयों के साथ ही अट्ठाईस से अधिक अन्य देशों के लोग शामिल हैं। इसी बीच विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर का भी ट्वीट आया, जिसमें उन्होंने बताया कि लगभग 500 भारतीय sudan पोर्ट पर पहुंच गए हैं, जबकि अन्य रास्ते में हैं। जहाज और विमान उन्हें घर वापस लाने के लिए तैयार है। हम sudan में अपने सभी भाइयों की सहायता करने के लिए प्रतिबद्ध हैं। अब बात कर लेते हैं आखिर sudan में कितने भारतीय रहते हैं। sudan में हिंसा, तनाव और असुरक्षित हवाई अड्डों के कारण विदेशी नागरिकों को निकलना मुश्किल हो रहा है। इसी बीच अर्धसैनिक बल रैपिड सपोर्ट फोर्सेज राजधानी खार्तूम में मुख्य अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर नियंत्रण करने की कोशिश कर रहा है। फंसे हुए विदेशी नागरिकों में लगभग तीन हजार भारतीय हैं। वहीं केरल के 28 वर्षीय अल्बर्ट अल्बर्ट अगस्टाइन की गोली लगने से मौत हो चुकी है। operation Kaveri के अंतर्गत क्या क्या चलाया जा रहा है और sudan से भारतीयों के निकलने के लिए सरकार ने क्या क्या सुविधाएं की है, इसके बारे में भी जान लेते हैं। sudan में भारतीयों की सुरक्षा निश्चित करने के लिए विदेश मंत्रालय ने sudan में भारतीय दूतावास, संयुक्त राष्ट्र, सऊदी अरब और संयुक्त अरब अमीरात, मिस्र और अमेरिका से संपर्क में है और बताया कि वायुसेना के दो सी एक सौ तीस जे विमान को जेदा में तैयार रहने को कहा गया है, जब I N S Sumedha port Sudan पर पहुंचा गया है। विदेश मंत्रालय ने बताया कि भारत सरकार sudan में फंसे अपने नागरिकों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए हर प्रयास कर रही है। हम sudan में जटिल और उभरती सुरक्षा स्थिति पर करीब से नजर रखे हुए हैं। sudan से बाहर निकलना चाह रहे भारतीयों की सुरक्षित निकासी के लिए भारत विभिन्न साझेदारों के साथ करीबी से बातचीत कर रहा है। सूडानी हवाई क्षेत्र वर्तमान में सभी विदेशी विमानों के लिए बंद है। शुक्रवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गृह युद्ध प्रभावित sudan में फंसे भारतीयों की सुरक्षा की समीक्षा के लिए एक उच्च स्तरीय बैठक बुलाई थी। विदेश में बैठक में विदेश मंत्री एस जयशंकर ने भी हिस्सा लिया और sudan के मौजूदा हालात के बारे में पीएम को अवगत कराया था। पूरे sudan में इंटरनेट बैन हो गया है। रविवार को ब्रिटेन के सशस्त्र बलों ने देश में ब्रिटिश राजनयिकों और उनके परिवारों को निकाला है। सफल ऑपरेशन की जानकारी देते हुए प्रधानमंत्री ऋषि सुनक ने कहा है कि दोनों पक्ष अपने हथियार डाल दे और तत्काल मानवीय युद्ध विराम लगा दे। इससे पहले रैपिड सपोर्ट फोर्स ने अमेरिकी सैनिकों के साथ मिलकर वाशिंगटन के दूतावास को खाली कराया। शनिवार को भी सूडानी सेना ने चीन और फ्रांस के राजनीतिक राजनयिकों को देश से बाहर सैन्य हवाई जहाज़ से निकालने में मदद की। इसी दिन सऊदी विदेश मंत्रालय ने बताया कि भारत, कुवैत, पाकिस्तान, कतर, मिस्र, संयुक्त अरब अमीरात, ट्यूनीशिया, बांग्लादेश, बुल्गारिया, कनाडा, फिलीपींस के नागरिकों के साथ साथ अपने इक्यानवे नागरिकों को सुरक्षित निकाल लिया गया है। sudan में जारी हिंसा की ये जड़ें तीन साल पहले हुए तख्ता पलट से जुड़ी है। दरअसल अप्रैल 2019 में एक विद्रोह के बीच सैन्य जनरलों द्वारा लंबे समय से शासन कर रहे निरंकुश शासक उमर अल बशीर को सत्ता से बेदखल कर दिया था। तब से सेना एक संप्रभु परिषद के माध्यम से देश चला रही है। सेना और आरएसएफ प्रतिद्वंदिता राष्ट्रपति उमर अल बशीर के शासन से चली आ रही है। ताज़ा झड़प की वजह यह है कि sudan की सेना का मानना है कि आरएसएफ अर्ध सैनिक बल के तहत आती है और उसे सेना में शामिल नहीं किया जाना चाहिए। और अब बात करते हैं कि इस अभियान का नाम कावेरी क्यों दिया है। हिंसाग्रस्त देश से भारतीयों को निकालने के लिए ऑपरेशन का नाम कावेरी रखा गया है। कोसी में सोमवार को युवम कॉन्क्लेव को संबोधित करते हुए पीएम मोदी ने कहा, sudan में गृह युद्ध की वजह से हमारे कई लोग वहां फंस गए हैं, इसलिए हमें उन्हें सुरक्षित लाने के लिए operation Kaveri शुरू किया है। कावेरी दक्षिण भारत की एक प्रमुख नदी है जो मुख्यतः तमिलनाडु और कर्नाटक में बहती है। केंद्र द्वारा इस ऑपरेशन के नामकरण पर एक सूत्र ने कहा है कि नदी नदियां बाधाओं के बावजूद अपने गंतव्य तक पहुंचती है। ये एक माँ की तरह है जो ये सुनिश्चित करेगी कि वह अपने बच्चों को सुरक्षित वापस लाएगी। इससे पहले आपको बता दें कि यूक्रेन में भी फंसे लोगों को निकालने के लिए चलाए गए अभियान का नाम पवित्र नदी गंगा के नाम पर रखा गया था।